हेलो फ्रेंड्स वेलकुम चू ओल अबाउट कोकिंग भावना नवरात्रे आने वाले हैं इसलिए मैं आपके साथ कुछ अब कुछ रेसिपीस फास्ट वाली ही शेयर करूंगी यह देखिए आज हमने बनाया है फास्ट के लिए शकरगंदी का हल्वा बहुत ही इजी है क्वि मैंने 200 ग्राम शकरगंदी ली है इसको मैंने बहुत है क्विडियो लाइक कर रहे हैं आप मेरी वीडियो लाइक कर रहे हैं शेयर कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं थैंक्यू सो मच्छ मैंने 200 ग्राम शकरगंदी ली है इसको मैंने जिस तरीके से हम आलू बॉयल करते हैं इस तरीके से मैंने इसको छील के उतार दिये इसको पील कर दिया है अब इसका हल्वा बनाने के लिए हमें फर्स स्टेप क्या होगा कि हमें इस तरीके से ग्रेट इसको ग्रेट करना होग मैंने कड़ाई ली है इसको गरम करने के बाद 500 ग्राम शकरगंदी के हिसाब से इसमें जाएगा 100 ग्राम के करीब देसी घी अब इसको हम मीडियूम फ्लेम पे तब तक भूनेंगे जब तक यह थोड़ी सी गाड़ी नहीं हो जाती मैं इसको भूनती हूँ और मैं बताऊंगी कि मुझे कितना मिनट लगा कितनी दे लगी 5 मिनिट 10 मिनिट कितना टाइम लगा इसको गाड़ी होने तक यह कि घी ने सारा शकरगंदी में सारा घी अब्सॉर्ब कर लिया है अब हमें इसे कॉंटिन्यूसली चलाते हुए थोड़ सा गाड़ा होने तक इसका रल्क ते हं बूंना है बहुत ही स्वीट पेटाटाज फुल फाइबर होती है बहुत ही अच्छे होती है यह हमारी मोड के लिए आप फास्ट में इसको लेंगे तो आपको फुल फील होगा इसको लेने के लिए कि स्पेशल नवरात्री रेसिपी है यह मुझे आदा घंटा हो गया है इसको पकाते हुए यह देखिए यह थोड़ी सी इस थोड़ा सा घी छोड़ना भी शुरू कर दिया है और यह थोड़ी सी कलर भी इसका चेंज हो गया है अब हमें जाएगा 200 ग्राम शकर गंदी इसके अंदर जाएगा 100 ग्राम के करीब द जाएम पर हम डालेंगे 100 ग्राम के करीब चीनी यह मैं फास्ट के लिए बता रही हूं अगर फास्ट के लिए नहीं बनाते हैं पट्र फास्ट में कुछ लोग एसेंस नहीं पसंद करते हैं तो इसमें मैं डालूंगी इलाइची पाउडर बद एक्दम लास्ट में आप इस अब हम इसे थोड़ा सा हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि यह जल्दी से सारा दूर इसमें अब्जॉब कर लें इस प्रॉसेस में भी आपको चार से पांच मिनिट लगेंगे मुझे चार से पांच मिनिट लगे यह देखिए स्वीट पटैटोस दे सारा दूर सोप कर लिया है और साइट से इसने घी भी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है अब इसके अंदर लास्ट स्टेज में जाएगा इलाइची पाउडर मैंने चार से पांच इलाइची को तूट के उसका पाउडर बनाया है आप मार्किट से इलाइची पाउडर ना लाइएगा इलाइची लाके उसका फ्रेश इलाइची पाउडर घर में बनाके ही यूज करना चाहिए उससे अच्छी फ्रेग्नेंस रहती है यह हमारा शकरगंदी का हलवा रेडी है अब मैं ग्यास की फ्लेम बंद कर दूंगी और लास्ट में इसमें हमें अपसको अपनी सर्विंग प्लेट में निकालूंगी सर्विंग वाउल में जिसमें भी मुझे से सर्व करन बट शकरगंदी के साथ वालनेट का फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है आप फ्राई करके देखिएगा और अपनी फांस्ट वाला शकरगंदी का हलवा रेडी झाल झाल झाल